दोस्तों, स्मार्टफोन की दुनिया में टेक्नोलॉजी दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। पहले के लोग कीपैड फोन में एक बड़ा सा सिम यूज किया करते थे, लेकिन स्मार्टफोन को आते ही इन सिम कार्ड को बहुत ही छोटा कर दिया गया और पिछले कुछ सालों से eSim का बोलबाला चल रहा है, जिससे हमें बहुत कुछ फायदे भी हैं तो बहुत कुछ नुकसान भी हो रहे हैं। इन सब के बारे में हम लोग डिटेल्स में जानेंगे कि eSim के क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है, क्या आपको यूज करना चाहिए या नहीं यूज करना चाहिए। समझने के लिए वीडियो साथ अंत तक बने रहें। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ शेयर भी करते रहें। पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe भी कर लिया करें। आइए दोस्तों, हम लोग आगे बात करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर में eSim एक्चुअली होता क्या है, इसके फायदे नुकसान के बारे में भी जानेंगे। तो सिम कार्ड दो प्रकार का होता है। एक फिजिकल सिम कार्ड होता है। आज के समय में सारे फोन में अक्सर आप लोगों को फिजिकल सिम कार्ड देखने को मिल ही जाएगा, जिसमें एक सिम कार्ड स्लॉट लगी होती है जिसके अंदर हम सिम कार्ड को लगाते हैं। दूसरा होता है eSim. eSim का कंसेप्ट पूरा ही अलग होता है। इसमें आपको कोई अलग से सिम कार्ड नहीं मिलता है। eSim को टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके फोन के मदरबोर्ड पर ही इसे फिक्स कर दिया जाता है, नंबर को फिक्स कर दिया जाता है। आप लोगों ने eSim के बारे में तो बहुत ही सुना होगा, लेकिन क्या कभी ये सोचा है कि आखिर में सिम काम कैसे करता है? तो eSim का मतलब होता है एम्बेडेड सिम, यानी हमारे फोन में कोई भी फिजिकल सिम कार्ड नहीं होगा और ना ही सिम कार्ड स्लॉट लगाने की झंझट होगी। eSim को फोन या फिर स्मार्ट वॉच के अंदर टेक्नोलॉजी के जरिए मदरबोर्ड पर इंस्टॉल कर दिया जाता है और इस तकनीकी का इस्तेमाल अक्सर महंगे फोन में किया जाता है। कम कीमत वाले फोन में आपको eSim देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि eSim का मेन मकसद है फोन के साइज को और छोटा और स्लिम बनाने का, जिसके वजह से फोन की कीमत बढ़ जाती है। और eSim का इस्तेमाल सबसे पहले एप्पल फोन कंपनी ने किया था और अब सैमसंग, गूगल पिक्सल और मोटोरोला जैसी कंपनियां भी eSim का इस्तेमाल करने लगी हैं। और पिछले कुछ सालों में स्मार्ट वॉच के अंदर भी eSim का सपोर्ट देखने को मिल रहा है। और eSim के प्रोवाइडर्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले एयरटेल ने प्रोवाइड करना शुरू किया था और फिर बाद में जियो और वोडाफोन ने भी eSim को प्रोवाइड करना शुरू कर दिया। अब हम बात करते हैं eSim के फायदे के बारे में। तो eSim का सबसे बड़ा फायदा है कि हमें सिम के लिए स्टोर या फिर दुकान का चक्कर लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है, इसे हम घर बैठे ही एक्टिवेट कर सकते हैं। इसके अलावा eSim के वजह से हम छोटे डिवाइस जैसे स्मार्ट वॉच में भी सिम का सपोर्ट ले सकते हैं। अगर फिजिकल सिम लगाना होता तो स्मार्ट वॉच काफी भद्दा दिखता, क्योंकि उसके अंदर हमें स्लॉट के लिए जगह बनाना पड़ता और वो हमेशा जो है आउटसाइड से वो दिखता, जिसकी वजह से उसके लुक पर बहुत ही बैड इफेक्ट डालता। इसके अलावा eSim की वजह से आप बिना सिम को बदले बिल्कुल आराम से एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में स्विच कर सकते हैं, पोर्ट करा सकते हैं। लेकिन फिजिकल सिम कार्ड में जो है आपको दुकान पर, आपको शॉप पे जाना ही पड़ेगा। अब हम बात करते हैं eSim के नुकसान के बारे में। तो eSim का सबसे बड़ा जो नुकसान है वो उन लोगों के लिए है जो लोग अपने मोबाइल फ़ोन को बार-बार चेंज करते रहते हैं या फिर आपका फ़ोन खराब हो गया तो उसे रिपेयर कराने के लिए अगर आप शॉप पर देते हैं तो सबसे बड़ी दिक्कत आ जाती है, क्योंकि eSIM को आप निकाल नहीं सकते और इसका जो भी डेटा होता है वो आपके स्टोरेज में रहता है, जिससे किसी को भी देने से पहले आपको ये डाटा क्लीन करने या फिर क्लियर करने की जरूरत पड़ेगी। अगर आप उसको क्लियर करते हैं तो सारे आपके कॉन्टैक्ट नंबर भी चले जाते हैं। अगर वहीं पर फिजिकल सिम होता तो आप उसके अंदर ट्रांसफर करके सिम निकाल लेंगे और आपका सभी कॉन्टैक्ट्स आपके जो है सिम के अंदर आ जाएगा और आप अपने फ़ोन को कहीं पर भी रिपेयरिंग के लिए दे सकते हैं, आप बिल्कुल बेफिक्र रह सकते हैं। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है। इसके अलावा कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं है। एक बेनिफिट ये भी है कि जिनके अंदर भी eSIM का सपोर्ट आने लगा है, आप उस मोबाइल के अंदर कई सारे नंबर को जो है पोर्ट करा सकते हैं। एक ही मोबाइल फ़ोन के अंदर कई सारे नंबर को भी जो है आप रख सकते हैं एक ही फ़ोन के अंदर। तो दोस्तों ये था eSIM का फायदा और नुकसान। दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन या अपडेट्स आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि इस टाइप की तमाम वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी अपडेट्स के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को Subscribe करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।